अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back again. मैं मोहम्मद वकास हूं, आपका केमिस्ट्री टीचर, और ये आपका चैनल है MWS Chemistry। और आज हम इसमें अगेन बात करेंगे hybridization पे, hybridization in inorganic chemistry. Previous जो मेरा लेक्चर नंबर सिक्स था chemicalbonding वाले चैप्टर पे, वो था hybridization ही पर, और उसमें हमने तीन तरह की hybridization को एक्सप्लेन किया था विद सेवन एग्जाम्पल्स, और उसमें थी एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री। और वो जो लेक्चर था वो एफ एस सी और बी एस दोनों स्टूडेंट्स के लिए था, दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए। लेकिन ये वाला जो लेक्चर है ना, ये स्पेसिफिकली बी एस स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप एफ एस सी के स्टूडेंट्स हैं, यानी इंटर क्लास के स्टूडेंट्स हैं, और आप ये मेरा लेक्चर अभी सुन रहे हैं, तो काइंडली इस लेक्चर को आप कर दें स्किप और मेरे लेक्चर नंबर सिक्स पे चले जाएं। This is lecture number seven on chemicalbonding. तो लेक्चर नंबर सिक्स तक वो सारे लेक्चर इंटर क्लासेस के लिए भी हैं और बी एस स्टूडेंट्स के लिए भी हैं। ये सेवन लेक्चर है chemicalbonding पे। जो लेक्चर नंबर एट होगा वो एफ एस सी और बी एस स्टूडेंट सबके लिए होगा, लेकिन ये वाला लेक्चर सिर्फ बी एस स्टूडेंट्स के लिए ही है। लेकिन अगर आप इंटर क्लास के स्टूडेंट्स हैं और एडवांस नॉलेज को सीखना चाहते हैं, देन ये लेक्चर आपके लिए भी हो सकता है। लाइक अगर आप एम डी कैट या कोई कॉम्पिटेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो देन आपके लिए भी हेल्पफुल होगा, हेल्पफुल होगा। तो hybridization जो है हमारे पास, इसमें हमने चार तरह की एक्सप्लेन करनी है। प्रीवियस लेक्चर में हमने तीन तरह की एक्सप्लेन की, यहाँ पे चार तरह की होगी। ये लेक्चर निस्बतन उससे शॉर्ट होगा, वो चालीस मिनट से भी ज़्यादा था, क्योंकि इसमें हमने सिर्फ चार एग्जाम्पल्स को कवर करना है। वहाँ पे हमने टोटल जो है वो सेवन एग्जाम्पल्स कवर की थी। तो आइए इसको शुरू कर लेते हैं। तो इस लेक्चर में हमने जो हाइब्रिडाइजेशंस को कवर करना है वो मैं यहाँ पे पहले लिख देता हूँ। हमने यहाँ पे कवर करना है आज dsp2 को, एक तो ये होगी, ठीक है। इसके बाद हम कवर करेंगे, इसको हम यूं भी लिखते हैं sp3d, या ये होती है dsp3। इसमें इनर एंड आउटर ऑर्बिटल वाला कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। इसके बाद जो तीसरी हम एक्सप्लेन करेंगे वो होगी sp3। चलो पहले sp3 लिख देता हूं मैं, क्योंकि ये सारे आउटर ऑर्बिटल होंगे, sp3d2। और यहाँ पे जो चौथी होगी हमारी वो होगी sp3d3। सो ये हमने ना चार जो हाइब्रिडाइजेशंस हैं इनको कवर करना है इस लेक्चर के अंदर, एक ही लेक्चर के अंदर। तो देखते हैं, हम स्टार्ट लेंगे यहाँ पे dsp2 से। तो हाइब्रिडाइजेशंस का तो आ, मतलब आपको पता है hybridization की क्या डेफिनेशन है। The process in which different atomic orbitals are intermixed to give new equivalent hybrid orbitals with same energy and shape. This process is called hybridization. And if we talk about specifically for sp2 hybridization, then we can simply define it. When one d One s and two p atomic orbitals are intermixed to give four new equivalent hybrid orbitals with same energy and shape that will be called dsp2 hybridization. तो, अ, यहाँ पे इसको हम शुरू कर लेते हैं। ये हमारे पास जो dsp2 hybridization है, इसमें जो हमने एग्जांपल कवर करनी, वैसे ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वाले चैप्टर में मैंने सारा एक्सप्लेन कर दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे चूंकि ये, अ, इनऑर्गेनिक का सिर्फ chemicalbonding वाला चैप्टर है, इसमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का लाजमी नहीं है कि सारे वही हम एक्सप्लेन करें, वहाँ पे तो सारे हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स ही को एक्सप्लेन कर रहे थे। तो यहाँ, अ, इस hybridization यानी dsp2 में हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की एक एग्जांपल में से चूज करेंगे। लाइक हमारे पास यहाँ पे दो एग्जांपल हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। पहले पहली हमारे पास है Ni(CN)4 और ये माइनस टू इसके ऊपर स्फीयर के ऊपर चार्ज होगा, ठीक है। अब एक और एग्जांपल है इसमें P T N H three four and इस पे प्लस टू चार्ज होगा। ये दो एग्जाम्पल्स हैं जिनको यहाँ पे हम कवर करने वाले हैं, लेकिन एक एग्जाम्पल की सिर्फ हम एक्सप्लेनेशन देखेंगे और वो ये वाली है। अब इसमें जो हमारा सेंट्रल एटम है निकल, इसके ऊपर आपको चार्ज वगैरह तो निकालना आता होगा अगर आपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की केमिस्ट्री पढ़ी है। आ, जो चार सियानो लिगेंड्स हैं इनका चार नेगेटिव चार्ज है, तो ये फोर नेगेटिव चार्ज तो इन सियानो लिगेंड्स का हो गया। फिर बाहर कोऑर्डिनेशन स्फीयर पे ओवरऑल चार्ज माइनस टू है, तो माइनस फोर में हम क्या ऐसा ऐड करें डिजिट कि वो माइनस टू आंसर हमें दे, तो वो प्लस टू होगा। तो इसका मतलब निकल की, अ, जो यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस टू है। बस यहाँ पे आपको यही समझाना था मैंने। तो निकल की जो कॉन्फ़िगरेशन है, निकल का एटॉमिक नंबर 28 होता है। तो अगर हम, अ, यहाँ पे आर्गन लिख दें, 18 एटॉमिक नंबर आर्गन का होता है, तो बाकी जो कॉन्फ़िगरेशन होगी, आई अज्यूमिंग के कॉन्फ़िगरेशन आपको आती है, तो फिर हमारे पास वो बचेगी four S two and three D eight. इसका 28 एटॉमिक नंबर है, 18 तक आर्गन, 18 और 2 20 और ये 28, 28। अब जब हम एन आई पॉजिटिव लिखेंगे, पॉजिटिव 2, तो इसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिमूव हो गए, तो ये जो एस है ये खाली पड़ा होगा और ये जो थ्री डी है इसमें वही 8 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। ऑलराइट, तो ये यहाँ पे निकल की प्लस टू, अ, ऑक्सीडेशन स्टेट के साथ मैंने कॉन्फ़िगरेशन लिख दी है। अगर हम इसको फोर एस को ऐसे लिख दें यहाँ पे, this is four S atomic orbital of nickel, and, uh, यहाँ पे अगर हम डी की बात करें थ्री डी, तो ये सारा, ये 5 इसके डी जनरेट एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं, तो इसमें सारे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, यहाँ पे भी 2, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ, और ये खाली सारा पड़ा होगा, तो दैट इज थ्री डी।
अब इसके बाद अगर हम इसके इनर पी की बात करें वो तो कंप्लीटली फिल्ड है, लेकिन जो इसका आउटर पी एटॉमिक ऑर्बिटल होगा यानी कि फोर पी, वो यहाँ पे है एम्प्टी, खाली है। और आपको याद होगा अगर आपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स पे मेरे लेक्चर सुने हैं, वैसे आपको पता है, तो जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में सेंट्रल एटम होता है उसके जो एम्प्टी ऑर्बिटल होते हैं ना वो हाइब्रिडाइज्ड होते हैं। तो यहाँ पे देखें ये एक एस ऑर्बिटल है ये वाला, और ये डी का एक एटॉमिक ऑर्बिटल है, है ना। तो ये बन गया डी एस, यानी यहाँ पे जो हम डी एस पी यहाँ से हम दो ले लेंगे तो क्या बन गया dsp2। तो इसका मतलब यहाँ पे जो नए हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे वो चार होंगे, फोर, और चारों के चारों होंगे एम्प्टी। सर आप तो कहते हैं हाफ फील्ड एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइज्ड होते हैं, मैं ये भी कहता हूं कि फुली फील्ड एटॉमिक ऑर्बिटल भी हाइब्रिडाइज्ड होते हैं, in case of water, in case of ammonia आप देख सकते हैं, है ना। हाफ फील्ड हो, पार्शियली फील्ड जिनको हम कहते हैं, एम्प्टी हो या वो फुली फील्ड हो, तीनों एटॉमिक ऑर्बिटल्स की hybridization पॉसिबल है हमारी hybridization थ्योरी के अंदर। तो ये चार जो नए हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बने these are dsp2। और ये आपको पता है ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री बनेगी, यानी अगर हम यहाँ पे बात करें तो निकल यहाँ पे सेंट्रल एटम है ये, तो इसके जो चार हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होंगे वो इस तरह के एक स्क्वायर और प्लेन में होंगे यूं, तो इनमें कोई भी इलेक्ट्रॉन अब मौजूद नहीं है। तो यहाँ पे जो चार लिगेंड्स हैं ना, जो सियानो लिगेंड्स हैं ये वाले, ये इन एम्प्टी ऑर्बिटल ये जो हैं इनको करेंगे फिल। अगर मैं यहाँ पे इसको बनाऊं, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये मैं जो क्रॉस लगा रहा हूं ना, ये वो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो सियानो लिगेंड्स जो हैं, यानी C N negative coordinate covalent bond बनाएंगे सेंट्रल एटम यानी निकल के साथ। तो चूं चार यूं जो हैं हमारे पास सियानो लिगेंड्स आके इन एम्प्टी ऑर्बिटल्स को कर देंगे फिल विद इस ओवरलैपिंग। अब ये जो ओवरलैपिंग होगी यहाँ पे, तो इससे चार नए सिग्मा बॉन्ड्स बन जाएंगे और ये चारों ही स्क्वायर प्लेन में होंगे। तो हम इस ज्योमेट्री को क्या बोलेंगे, स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री। ये चारों यहाँ पे कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं। तो बाकी निकल की यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू थी, ओवरऑल इस पे चार्ज जो होगा क्या होगा, वो माइनस टू होगा, क्योंकि यहाँ पे चार जो हैं वो सी एन लिगेंड्स आ गए ये वाले। अगर मैं इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज भी शो कर दूं तो ये गलत नहीं होगा। तो ये अगर हम इसकी ज्योमेट्री को यहाँ पे शो करना चाहें जो कि स्क्वायर प्लेनर है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री ये बनेगी। तो अगर हम इसको ऐसे बनाना चाहें, यहाँ चार सियानो लिगेंड्स होंगे यूं, ठीक हो गया। तो इसके ऊपर स्फीयर के ऊपर जो ओवरऑल चार्ज है वो हमें पता है माइनस टू आर है। तो ये जो चारों सियानो लिगेंड्स हैं ना, ये एक ही प्लेन में होंगे, यानी इनके अंदर 120 डिग्री का एंगल होगा और ये ज्योमेट्री कहलाती है Sqaure planer geometry. मतलब इसको थोड़ा सा इसके साथ यूं, ठीक है। तो ये स्क्वायर में एक प्लेनर ज्योमेट्री होती है। तो आपको यहाँ पे तो रेक्टेंगल सी नज़र आ रही है, लेकिन ये होती बेसिकली स्क्वायर है। तो यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा, बहरहाल ये हमारे पास एग्जाम्पल थी किसमें, dsp2 में। इसमें ये भी एग्जाम्पल आप कवर कर सकते हैं, लेकिन मैंने N I C N four minus two, ये तो मैंने इनकी कोऑर्डिनेशन जो स्फीयर के चार्ज से इस सेंट्रल एटम के ऑक्सीडेशन स्टेट को निकालने के लिए लिखा था वो मैंने इरेज कर दिया। तो अब हम नेक्स्ट मूव करेंगे यहाँ पे इस वाली sp3 या D या dsp3 hybridization को। क्यों इसको दो तरह मैंने लिखा, तो ये हम पहले एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पे। तो अगर आपको अभी ये समझ आया कि एम्प्टी ऑर्बिटल किस तरह से ओवरलैप करते हैं और फिर जो उनके साथ बॉन्डेड एटम्स होते हैं वो पूरा एक कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड किस तरह से बनाते हैं, तो ये नेक्स्ट एग्जांपल भी मेरा ख्याल है कि आपके लिए आ, मुश्किल नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे जो हम एग्जांपल लेंगे ना उसमें जो सेंट्रल एटम होगा उसके पार्शियली फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल की hybridization हमने लेनी है। तो यहाँ एग्जांपल हम जो कवर करने जा रहे हैं वो है sp3d, या हम इसको बोलेंगे dsp3। तो इसमें आ जाती है PCl5, PF5 वगैरह। तो अगर हम यहाँ पे इसमें PCl5, PF5, आ, इस तरह की इसमें एग्जांपल्स हमारे पास होती हैं। तो अगर हम यहाँ पे चेक करें, टोटल पांच एटॉमिक ऑर्बिटल्स को हमने हाइब्रिडाइज करवाना है, एक D होगा, एक S होगा और तीन P होंगे। तो यहाँ जो हमने मिसाल यानी एग्जांपल लेनी वो PCl5 की है। अब फास्फोरस फिफ्थ ए ग्रुप का मेंबर है, नाइट्रोजन के बाद फास्फोरस पांचवें ग्रुप में होता है। तो अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का पता है तो यहाँ पे आपको पता है इसकी आ, इसका एटॉमिक नंबर पंद्रह है, यहाँ नियॉन तक इसके दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। फिर आ जाएगा इसका three S and three P atomic orbital. Three S में इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन होंगे और पी में होंगे तीन इलेक्ट्रॉन। तो यूं दस इसके दो बारह और ये तीन पंद्रह इलेक्ट्रॉन इसके पूरे हो गए। अगर मैं इसके थ्री एस को यूं बनाऊं यहाँ पे थ्री एस, तो इसके दो इलेक्ट्रॉन हैं। इसके बाद थ्री पी, यहाँ पे सब में एक एक इलेक्ट्रॉन होगा क्योंकि ये थ्री डी जनरेट एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं, ये थ्री पी हो गया। अब इसका आगे ना हम थ्री डी भी बनाएंगे, देखें हालांकि इसके थ्री डी में कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है, लेकिन हम बनाएंगे, एम्प्टी तो है ना, वो पड़ा तो है, मौजूद तो है।
तो यहाँ पे हायर एनर्जी पे ये क्या, एक दो तीन चार पाँच, तो ये पड़ा होगा थ्री डी। ये है इसकी ग्राउंड स्टेट फास्फोरस की, फास्फोरस एटम की ये है ग्राउंड स्टेट। लेकिन इस ग्राउंड स्टेट में इसमें हमने एम्प्टी ऑर्बिटल को नहीं इंक्लूड करना, क्योंकि वो सिर्फ कॉम्प्लेक्स, जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स होते हैं उसमें जो सेंट्रल मेटल एटम होता है ना, जैसे निकल है, प्लेटिनम है, कॉपर है, जिंक है, उनके एम्प्टी ऑर्बिटल हमने लेने होते हैं। यहाँ पे फास्फोरस नॉन मेटल है, तो इसके हम जो हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल्स है ना या पार्शियली फिल्ड वो लेने हैं। तो यहाँ पे तो वो तीन है, तो ये है इसकी ग्राउंड स्टेट। इसी को अगर मैं इसकी एक्साइटेड स्टेट में लिखूं ई एस, तो यहां से एक इलेक्ट्रॉन जंप करेगा और ये इलेक्ट्रॉन चला जाएगा इस higher energy three D atomic orbital में। तो अब आप यहां पे चेक करो, एक एस है, तीन पी है और एक यहां पे डी है, तो ये एस पी थ्री डी बनेगी, मतलब ये बनेगी S P three D. D बाहर वाला यानी आखिरी जो ऑर्बिटल है, यानी इसको हम आउटर ऑर्बिटल कह सकते हैं, वो इन्वॉल्व है, तो इसलिए हमने इसको लिखा एस पी थ्री डी। ये यूं भी हो सकता था D S P three, inner orbital भी इन्वॉल्व हो सकता है इस तरह के केसेस में। तो ये हमारे पास, तो यूं पांच एटॉमिक ऑर्बिटल्स ने कर लिया हुआ है ओवरलैप, एक दो तीन, यहां पे इसको थोड़ा सा, तो ये चार और पांच, तो ये हमारे पास हो गए एस पी थ्री डी। मैंने ऊपर भी लिखा है, नीचे भी लिख दिया, इन सब में एक एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है, ठीक है। और इसकी जो ज्योमेट्री बनेगी वो होगी, पहले भी हम वेस्पर थ्योरी में कर चुके हैं, बताएं कौन सी होगी। यस, ये होगी ट्राइगोनल बायपिरामिडल। जो ज्योमेट्री यानी शेप बनेगी, मॉलिक्यूलर शेप हम जिसको कहते हैं, वो होगी ट्राइगोनल बायपिरामिडल। तो देख लेते हैं कैसे होगी वो। सो फास्फोरस यहां पे यूं सेंट्रल एटम है, इसके पांच लोब्स बनाने, एक जो हाइब्रिडाइज्ड है, तीन, चार और ये पांच, इन सब में एक एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है। ये थोड़ा बड़ा बन गया, इसको छोटा कर लेते हैं ये, ठीक है। ये ज्योमेट्री वेस्पर थ्योरी में एक्सप्लेन हो चुकी है। तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक, एक। अब इसके साथ बॉन्ड किसने बनाने हैं? क्लोरीन है। क्लोरीन की कॉन्फ़िगरेशन हमें पता है, तो क्लोरीन का जो three P Z, three P Z, three P Z, three P Z जो एटॉमिक ऑर्बिटल है वो इनके साथ आके करेगा ओवरलैप। तो वो डंबल शेप का होता है, तो ये ओवरलैपिंग होगी। ये खुद क्या था? खुद था ये D, S P three D, यानी फास्फोरस का एस पी थ्री डी था, और जो इसके साथ ओवरलैप आके कर रहा है वो क्या है? थ्री पी जी क्लोरीन का, यानी ये एस पी थ्री डी किसका है? फास्फोरस का, और थ्री पी जी आके कौन ओवरलैप कर रहा है? क्लोरीन। तो ये सिग्मा बॉन्ड बना है, this is a sigma bond. तो इस तरह के बाकी चार भी सिग्मा बॉन्ड्स यहां पे बन पाएंगे यूं।
इस तरह से। तो ये हमारे पास बन गया PCl5 का molecule on the basis of hybridization theory. पहले जो हमने इसकी एक्सप्लेनेशन दी थी वो थी on the basis of VSEPR theory, तो उसमें हमने ये नहीं बताया था how and where the bond is formed. तो यहाँ पे हम ये भी बता रहे हैं how and where the bond is formed. तो इसकी अगर हम मॉलिक्यूलर शेप देखें, अगर आपने वो नहीं मेरा लेक्चर सुना तो इसमें दोबारा बता देता हूँ। तो ये यूँ हमारे पास दो क्लोरीन बिल्कुल एक दूसरे के एंटी पैरेलल होते हैं विद 180 डिग्री ऑफ एंगल। इनका आपस में एंगल क्या होता है, 180 डिग्री का। बाकी जो तीन हैं, यानी बाकी जो तीन एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं वो यहाँ पे बना देता हूँ। क्लोरीन जो उसके साथ ओवरलैप करने के बाद बॉन्ड बना रहे हैं, बाकी तीन जो बॉन्ड हैं वो यूँ प्लेन में होते हैं ऐसे। तो ये बन जाती है ट्राइगोनल बायपिरामिडल शेप। तो ये तीन प्लेन में होते हैं, इनको मैं यूँ डॉटेड से मिला देता हूँ। और ये दो आउट ऑफ दी प्लेन है, यानी ये 180 डिग्री के एंगल के साथ एक दूसरे के साथ 180 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। ये दो क्लोरीन आपस में बना रहे हैं 90 डिग्री का एंगल, यानी परपेंडिकुलर है। और ये जो क्लोरीन प्लेन के अंदर आ रहे हैं तीन, ये आपस में 120 डिग्री का एंगल बना रहे होते हैं। तो इस शेप का नाम हमने क्या रखा था बताएं शाबाश। हाँ अभी बताया भी था, trigonal, yes trigonal bipyramidal, bipyramidal. So that is the geometry, molecular shape जिसको हम कहते हैं। तो ये था हमारे पास dsp2, sp3d या dsp3 की हमारे पास एक्सप्लेनेशन। अब हम मूव करने जा रहे हैं इस पे sp3d2 पे। तो, अ, sp3d2 में अगर हम देखें, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ही चेंज है, तो यहाँ इसको चलो इरेज कर देता हूँ, यहाँ पे फास्फोरस की जगह दूसरा एटम आ जाएगा। देखें यहाँ भी हम एक्सप्लेन करने लगे इसको sp3d2 को, और इसमें जो हमने एग्जाम्पल कवर करनी है वो है SF6, और जिसको हमने AB6 type VSEPR theory में पढ़ा था, तो ये एग्जाम्पल हमने कवर करनी है। इसमें आप चेक करो सेंट्रल एटम कौन सा है, सल्फर है। तो सिर्फ यहाँ पे फास्फोरस की जगह क्या आ जाना है, सल्फर। इसका एटॉमिक नंबर कितना है, 16। तो यहाँ P में 4 इलेक्ट्रॉन होंगे। एक तो ये बस थोड़ा सा फर्क आ गया यहाँ पे। तो जब हम इसकी, पहले मैं इसकी ग्राउंड स्टेट नीचे लिख के दिखाता हूँ आपको, फिर इसी को मैं एक्साइटेड कर दूंगा। ये मैं सल्फर की बात करूँ तो ग्राउंड स्टेट में यहाँ पे, ये नहीं अभी इसमें लिखेंगे, ये मैं अभी ग्राउंड स्टेट लिख रहा हूँ, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होगा। ये मैं सल्फर की बात कर रहा हूँ फास्फोरस के कंपैरिजन में। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन एक साइड होना है, इस एस वाले ने भी और इस पी वाले ने भी, और एम्प्टी जो थ्री डी में पड़े हैं ऑर्बिटल्स उनके अंदर इन्होंने चले जाना है। ये इलेक्ट्रॉन भी ये यहाँ चला गया जैसे पहले हुआ था फास्फोरस के केस में, और ये कहाँ जंप करेगा, यस ये यहाँ पे जंप करेगा। तो ये इसकी ग्राउंड स्टेट नहीं होगी अब, that is its excited state. अब बड़े आराम से आप चेक कर सकते हो कि डी में दो जो ऑर्बिटल्स हैं वो हाफ फिल्ड या पार्शियली फिल्ड हो गए। तो अब ये क्या बनेगी, sp3d2। तो यहाँ पे एक ऑर्बिटल हम एक्स्ट्रा बना लेते हैं और यहाँ पे मैं D2 लिख देता हूँ यहाँ पे भी। तो अब ये कितने हो गए, यस these are 6 now, तो 6 हैं। बस आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पे इरेज करना है मैंने इसको। आपने अब यहाँ पे 5 की बजाय 6 जो हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बना देने सल्फर के, तो उनके साथ ओवरलैपिंग करवा देंगे हम अगेन। फ्लोरीन की पहले क्लोरीन की थी, अब यहाँ पे फ्लोरीन की हो जाएगी। तो सल्फर हम बना लेते हैं, ये हमारे पास हो गया सेंट्रल एटम सल्फर। तो 1 2 3 4 5 और ये 6। अब इन सब में एक एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है। सब की जो hybridization स्टेट है वो कौन सी है, वो है sp3d2। अब इनके साथ जिसने मैं एक के साथ लिख देता हूँ sp3d2, तो एक के साथ मैंने लिख दिया हर ऑर्बिटल sp3d2, uh, D2 है ऑफ सल्फर। फ्लोरीन का जो 2pz है, क्लोरीन का 3pz होता है, दोनों सेम ग्रुप के मेंबर हैं सेवन थे के। फ्लोरीन का 2pz atomic orbital half filled है, जैसे क्लोरीन का 3pz था, तो वो भी डंबल शेप का ही होता है। तो यहाँ पे उसकी हो जाएगी ओवरलैपिंग, ये तो ये ओवरलैपिंग से सिग्मा बॉन्ड बनेगा, तो ये होगा यहाँ पे 2pz। इस तरह के ये तो एक है ना, बाकी 5 भी इसी तरह से ओवरलैप करेंगे और यूं यहाँ पे 6 सिग्मा बॉन्ड बनेंगे जो कि आइडेंटिकल होंगे, यानी एक ही जैसे होंगे। लें जी, मेरा ख्याल है कि ये आपके लिए चीज़ें अंडरस्टैंडिंग होंगी अगर आपको वेस्पर थ्योरी में इन मॉलिक्यूल्स को एक्सप्लेन करना आता है। सिर्फ अप्रोच का डिफरेंस है कि, अ, वहाँ जो हम यूज़ कर रहे थे अप्रोच वो थोड़ी और तरह की थी, ये अप्रोच और तरह की, बाकी मॉलिक्यूलर शेप यानी ज्योमेट्रीज वही हैं। तो अगेन यहाँ पे बना लेते हैं, ये ऑक्टाहेड्रल शेप बनती है इफ यू रिमेंबर। तो यहाँ पे हमारे पास फ्लोरीन इस तरह, यहाँ पे फ्लोरीन, एक फ्लोरीन यहाँ पे, एक फ्लोरीन यहाँ पे, यहाँ और ये यहाँ। तो जो PCl5 के example है उसमें एक्वाटोरियल और एक्सियल पोजीशंस भी बतानी थी, जो 180 डिग्री का एंगल होता है ये वाला यहाँ पे भी बन रहा है, ये, ये एक्सियल कहलाता है, इसका एंगल होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे वो एक्वाटोरियल उस तरह से नहीं है, बस इसमें दो तरह के एंगल होते हैं, 180 डिग्री का और यहाँ पे 90 डिग्री का। और बल्कि अगर आप, अ, बाकी एंगल्स को भी यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन इतने जो दो, अ, तरह के आपके पास एंगल्स हैं वो आपने बता देने कि या तो एंगल होगा 180 डिग्री का या होगा यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल। तो ये, अ, जो ज्योमेट्री बनी है ये बनती है ऑक्टाहेड्रल।
ऑक्टाहेड्रल, ये मैंने आपको तब भी वेस्पर थ्योरी में भी बनाना सिखाई थी, ये किस तरह की शेप होती है। मतलब एक आप इस तरह स्क्वायर बना लें, उसके ऊपर यूँ हट बनाना होता है, इसके नीचे भी हट बनाना है, इस वाले पॉइंट को आपने इससे मिला देना है और इस वाले पॉइंट को आपने यहाँ से मिला देना है। इसी तरह इसको यहाँ मिला दें और इसको यहाँ, तो इस तरह की ये शेप बन जाती है। मैंने छोटी सी यहाँ पे इसलिए बनाई है क्योंकि ये सारी चीज़ें मैं वेस्पर थ्योरी जो कि गालिबन लेक्चर नंबर फाइव है मेरा, इसी chemicalbonding पे वो सारा एक्सप्लेन किया हुआ है, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो ये हमारे पास अब कवर हो गई है कौन सी, sp3d2 hybridization भी। अब हम आखिरी हमारी sp3d3 hybridization है, इस पर मूव कर लेते हैं। यहाँ पे सिर्फ मैं ये लिखूंगा, एग्जाम्पल चेंज होगी। अच्छा, अब इसमें जो एग्जाम्पल है हमारे पास वो है IF7 iodine heptafluoride. तो ये हमारे पास यहाँ पे एग्जाम्पल जिसको हमने कवर करना है। सेंट्रल एटम आयोडीन है। अगर हम आयोडीन की यहाँ पे बात करें तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन में यहाँ पे आ जाएगी क्रिप्टॉन, ये सेवन्थ ग्रुप का मेंबर है, तो five S two and five P five, P में टोटल छः इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अगर मैं इसको यूं बनाऊं यहाँ पे, ये इसका फाइव एस है, फिर फाइव पी है, तीन इसके होंगे, एक दो और ये तीन, फिर आगे फाइव डी भी होगा जो कि एम्प्टी है, एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। अब इसमें अगर हम इलेक्ट्रॉन्स को लिखें तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, इसमें दो, इसमें दो, इसमें एक और इनमें कोई भी नहीं है। ये हमारा है फाइव पी और ये क्या है फाइव डी। बिल्कुल जैसे आ, हमने फास्फोरस सल्फर के लिए किया था वैसे यहाँ पे थोड़ा सा हम चेंज करेंगे। ये इसकी है ग्राउंड स्टेट जीएस, इसी को मैं इसकी एक्साइटेड स्टेट में चेंज करता हूँ। यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन अगर जंप करता है और यहाँ चला जाता है, है ना, तो ये एक्साइट हो गया। तो अब ये ग्राउंड स्टेट नहीं है बल्कि कौन सी स्टेट बन गई है, that is actually its excited state. तो इसी को मैं ई एस अब कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जंप करेगा डी में, इस तरह ये भी कर सकता है ताकि मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या रहें, हाफ फिल्ड रहें ऑर्बिटल्स के अंदर, और ये मैक्सिमम बॉन्ड बना सके, यानी कि सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो हम सात यहाँ पे हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स बना लेंगे आयोडीन के। This is for iodine. So एक दो तीन चार पाँच छः और ये एक्स्ट्रा सात। तो सब में एक एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है और सब के नाम, सबकी शेप, सबकी एनर्जी एक जैसी होगी और इनका नाम है sp3d3। अब ये सात होंगे, ये तो ऑक्टाहेड्रल शेप बनी थी, पेंटागोन बनेगी, उसके ऊपर दो पैरामिड होंगे, इसलिए इसको पेंटागोनल बायपिरामिडल बोलेंगे। कैसे होगी? सबसे पहले तो आयोडीन को अगर हम बनाएं यहाँ पे तो इसके हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। सर ये आपने क्या कर दिया, ये ऐसे ही बनेगा। तो इसमें सात हैं, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है।
और सबका, सबकी hybridization स्टेट आयोडीन के इन ऑर्बिटल्स की सेम है, यानी कि sp3d3। अब इनके साथ जिसने, जिस एटम ने ओवरलैप करना है वो फ्लोरीन है, उसका वही टू पी जी होता है, अभी हमने प्रीवियस एग्जांपल में भी देखा, तो वो डम्बल शेप का होगा, यूं ओवरलैपिंग हो जाएगी इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे भी, और जो नेचर ऑफ बॉन्ड होगी वो सेम होगी। ये मैंने थोड़ा सा इस तरफ इसलिए किया है क्योंकि उधर खाली जगह नहीं मिल रही, तो खैर इसकी ज्योमेट्री यानी डायग्राम इसकी सही बने तो ये हम इस तरह बना, और ये हमारे पास, तो ये सारे ही सिग्मा बॉन्ड्स होंगे साथ के साथ, और ये आयोडीन और फ्लोरीन के दरमियान बन रहे हैं। ये, अ, जो है ना इंटर हैलोजन कंपाउंड भी कहलाता है ये वाला, ये हैलोजन का हैलोजन से ही बॉन्ड है। तो यूं ये हमारे पास शेप है, इसको हम बोलते हैं पेंटागोनल, पेंटागोनल बायपिरामिडल। मैं अभी इसको, इसकी ज्योमेट्री को ड्रॉ भी कर देता हूँ। देखें यूं आयोडीन सेंटर में बना ली हमने, दो इसके जो हैं दो बॉन्ड्स यूं फ्लोरीन के साथ, वो तो 180 डिग्री के एंगल के साथ हैं जैसे हम पहले बना चुके हैं, these are of 180 degree angle. तो ये तो 180 डिग्री एंगल पे यहाँ पे मौजूद होंगे, ठीक है। बाकी जो यहाँ पे पांच बनाने ना आपने, यानी ये 1 2 3, ये 90 डिग्री एंगल के साथ होंगे, इनका आपस में भी 90 डिग्री एंगल होगा और बाकी फ्लोरीन्स के साथ भी इनका 90 डिग्री ही एंगल होगा। So that's it about this geometry. Angle यहाँ पे सबका होगा 90 डिग्री। ऊपर मैंने मॉलिक्यूलर ज्योमेट्री इसकी लिख दी है, पेंटागोनल बायपिरामिडल। तो स्टूडेंट इसमें हमने ये भी अब hybridization को कर दिया हुआ है एक्सप्लेन। तो that's it about today's lecture. और इसमें हमने सीखी हैं चार तरह की hybridization, dsp2, sp3d या dsp3 और sp3d2, sp3d3। ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का chemicalbonding पे hybridization वाला आखिरी लेक्चर था, ये हो गया ख़त्म। इससे जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पे। तो बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह हाफिज़।